कौन नहीं चाहता है कुबसरत चेरा ? हर कोई चाहता है कि वह खुबसूरत दिखे उनकी स्कीन तीयर रहे कोई दाब दबे ना हो और जूर्या ना रहे ताकि वह हमेशां यंग दिखे हम सब चाहते हैं, मैं चाहती हूँ कही न कही आप भी चाहते है कुलिक यह आपने वीडियो किया है, आपने सही वीडियो किया है, सही वीडियो में आया आपको फाइदा ही होने मालाने आज मैं आपको ऐसाथ पेस्पिक बनाना, सिखाने वाली हूँ जो बहुत ही effective है जो बहुत ही इफेक्टिव है जिसे definitely result बिलता है और बेस्ट पार्ट है किया है पता है बेस्ट पाट है कि वैस्ट थे क्षेन के सामरों से भी बनता है तो कोई जल जड़की बात नहीं है कि अपया टेंशनumuz की बात Mana यह बहुत कॉमन की प्रॉब्लम है इंच पार्वल्म्र के साथ city living ै साथी जब हम बहार जाते हैं, तो सन की UV rays हमारी स्कीन पे पढ़ते हैं, जो पॉलिश रिंता बढ़ गया है, दर्ट से यह सबते भी हमारी स्कीन और डल होती है अब ही तो एक साल से हम करोना में मास पहन रहे हैं, जो हमें पहनना ही है, पर इससे भी कही ना कही हमारी स्कीन और डल होगी है तो जो मैं आज फैस्पिक बनाना सिखाने वाले मुझे बहुत ही एफेक्टिव है, आपको क्या करना है, हकते में दो बार इसको लगाना है, आपको डेफिनिल रिजर्ट दिखेगा, आप ही बोलेगा, आप कॉमेंट करके मुझे बताएगे कि आपको रिफेक्ट दिखने इतना एफेक्टिव है यह, हम हमारे वीडियो की शिरुवाद करते है और इसके पहले में नए सब्स्राइबर को बता दू, अगर आपको ऐसे ही हेल्थ और ब्यूट टिप्स हमेशा चाहिए तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करते हैं, आपको हमेशा ऐसे अच्छे व एक जाहिए तो आप पीचे के पाहँ है, यह इस अभी जगा पर लगा सकते हैं और बैस पार्ट बता है बेसं का क्या है, बैस पार्ट है कि वह उस्ते को भी तरा की स्कीन हिलिटेशन्स नहीं होती हर स्कीन को ये सूट होता है, एक चुमच जतना ओर्स लेगे आप इसको ग जो अपर आइसे ही यूज में ले सकते हैं इसलिए आपके डाइट में लिजे और स्कीन में इसको इस्तेमाल में लिजे नेक्स्ट है रोज वाटर यानि गुलाब जल इसको भी आपको एक चमच इतना डालना है रोज वाटर से नामती आपको पता चलता है जिरांगी गुलाब का फूल उसके रज से बनता है अब समझ सकते हैं कितना effective है वह हमेरा स्कीन के लिए कितना हो helpful है इस से हमारे स्कीन हमेशा shampoo रहेगी next है हमारा honey एकच मच जितना honey भी डालना तो अब कि यह जो मैंच ने पीक बताए है आपको यह ओले यसे तो स्कीन के लिए है अगर आपकी स्कीन ड्राय है तो जैसे की बेसन फोड़ा निकालने में प्रॉब्लम होता है तो आप क्या कर सकते हैं? इसमें एक चमर इतना दही भी डाल सकते हैं छाकि आपकी स्कीन ड्राय ना हो और पैची ना हो और इस सबको हम अच्छे से मिला लेगे अभी आप पैक रेडी है बस अब इसको हम लगाएगी ओके ज़रूर ही ये ट्राइ करें और मुझे बताना आप कुछ फाइदा हुआ की नहीं और मुझे पता है डेफिरिटली आपको फाइदा होगा कि क्योंकि बहुत ही इफेक्टिव फेस्पेक है आप मुझे ज़रूर ही कॉमेंट करें बताएगी कि आपको इससे फाइदा हुआ है ऐसे ही मज़ेदार ब्यूटी टिप्स के लिए हैल्थ रिलीडिट टिप्स के लिए मैं चैनल को सब्सक्राइब कर देकर आप नए है मैं चैनल पे और साथ ही गरी वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेर कर देना मिलते हैं ऐसे मज़ेदार वीडियो में तब तक बाई टेक केर